हेलो फ्रेंट्स तेवारो की दिन चल रहे हैं और बगवान को भूग में सुजी का हलवा चड़ाया जाता है तो आज हम बनाने वाले हैं भूग के लिए बनने वाला दने दर सुजी का हलवा सबसे पहले गी में राइफर्ट्स को भूण रहेंगे लहां पर मैं एक कटोरी सुजी का प्रशाद बनाने वाली हूं अब सुजी को गोल्डन गाल होने तक ही है अच्छे से भूण लेंगे सुजी को लगाता चलाते हुए भूणना है यह बिल्कुल भी जलने नहीं चाहिए दूसरी गास पर एक बतन में मैंने एक गिलास पानी उबलने रख दिया है सुजी अच्छे से भूण चुकी है अब उबला हुआ पानी इसमें डालेंगे सुजी में उबलता पानी डालते वक्त सावधानी जरूर बढ़ते एक दम ध्यान से इसे करें थोड़ा थोड़ा करके गरब पानी इसमें मिलाएंगे अब हलवे में चीनी मिलाएंगे एक करटोरी सुजी के लिए मैंने आदा करटोरी चीनी का इस्तमाल किये हैं अब हलवे में थोड़ा गी और मिलाएंगे मैंने एक टेबल स्पून गी लिया है अब हलवे में बूने हुए ड्राइफिर्ट डालेंगे ड्राइफिर्ट को हलवे में अच्छे से मिला लेंगे प्रसाद के लिए हलवा बनकर बिल्कुल तयार है आप जरूर भूप के लिए इसे बनाएए तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपिके साथ धिन्ने वाज हला है कर दो ए लिए झाल झाल